तो आप सब का मेरे चैनल में स्वागत है और आज मैं आप लोगों के सामने व्लॉग से एर करने वाली हुगाइस तो आज मेरे फैमिली फंक्सन यहाँ पे होने वाला है जो यहाँ पे हम विन्यू पे आया है ना इतनी जगह जगह इतनी प्यारी सी जगह है ना मुझे इतना परसनली पसंद आ रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना यहाँ का मैं आपको नजारा दिखा दू इतना बड़ी हसा है आप भी खुस हो जाएंगे तो मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं गाईस ओके तो चलो इतनी प्यारी जगह है ना मतलब मुझे तो काफी परसनली मजा ही आ सो फ्रेंड इतनी अच्छी जगह है ना यह सच्ची में न मुझे परसनली यह मैंने बहुत सालों से नाम सुना था बटना परसनली मैं यहाँ पर पहली बार आई हूँ तो देखिए लोकेशन भी इतना च्छे नगाईस और यहीं हमने बाहर की तरफ पूरा खाने वगरा की त्यारी करी हुई है और देखिए सब तरफ पूरे हरे भरे पेड़ पौधे हैं चलिए चलिए मैं आपको आगे की तरफ ले चलती हूं कि अब ही तो यहाँ पर खाली है मैं पहले यह आ चुकी हूँ और देखिए यहाँ पर पूरे स्टॉल अपना लगने वाला है गाईस और यहाँ पर हमने एक सिल्फी जोन बना रखा है जो दिन में काफी अच्छा इसका व्यू भी लगने वाला है और आप एक चीज और देखके बहुत थी खुस हो जाएंगे आपने न फूलों से तो काफी सारे डेकोरेशन देखे होंगे लेकिन देखो आज का जो हमारा स्टेज है न बिल्कुल नेचिरल नजर आने वाला है देखो आमका पौधा लगा है पेड़ जो बन चुका है पीछे और यहीं पे दुलहा-दुलहन को हम भी ठाने वाले हैं और यहां पे थोड़ी देवन में पूजा के लिए सजावाट होने वाली है गाइस तो बिल्कुल इतनी प्यारी सी जगह है ना और यह देखें यहां पे कितनी प्यारी सी जगह है ना यहां पर भी आप सुकून से बैठ सकते हैं और यहां पे रूम्स वगयरा की विवस्था है तो अगर आप दो दिन छुट्टी मनाना भी आना चाहें तो आ सकते बिल्कुल रिसॉर्ट इतना प्यारा सा है ना यह मुझे तो परसनली इतना ज्यादा पसंद आ रहा है ना देखें डस्ट बीन भी जो पूरा है ना यह मिट्टी से बना हुआ मिट्टी या सिमेंट साहर उससे कितना प्यारा सा लग रहा है तो देखें मेरी प्यारी सी परी भागते हुए आ रहे है मुझे देखकर हाई करो बिट्टा हाई करो हाई करो और देखें यहां पर सारे रूम्स की विवस्था है तो अराम से हम यहां पर रूख सकते हैं हम रूम में आ चुके हैं और चलिए मैं आपको क्यूट सी दुलहन से मिलाती हूं तो यह है मेरी प्यारी सी ननन्द और आज इनी की सगाई है देख लिशा है सब लोग विश कीजिए इसे तो गाईस यहां पर सगाई की तैयारिया हो चुकी सगाई होने लगी है और मैं थोड़े से काम में भी जिए हूँ क्योंकि कुछ न कुछ जरुद पड़ते जारी तो इधर उधर मेरी भागा डोड़ी हो रही है तो मैं अभी आपको फ्रेम में नहीं दिखाई देने वाली गाईस और देखिए काफी अच्छे से हमारे पंसन था कंप्लीट हो गया बहुत ही मजाया तो गाईस मेरे लाइफ में कुछ ऐसे एडवेंचर होता नहीं है बस वही रूटीन लाइफ है इसलिए मैं ब्लॉग वाले जो वीडियो से आपके साथ सेयर नहीं कर पाती हूँ त पाती हूँ